सुई देने वाली पेड की कहानी एक जंगल के पास दो भाई रहा करते थे इन दोनों में से जो भाई बड़ा था वो बहुत ही ख्राब बरताव करता था छोटे भाई के साथ जैसे कि वो प्रतिदिन छोटे भाई का सब खाना खलेता था और साथ में छोटे भाई के नए कपरे भी खुद पहन लेता था एक दिन बड़े भाई ने तै किया कि वो पास के जंगल में जाकर कुछ लकडिया लाएगा जिसे कि वो बाद में बाजार में बेच देगा कुछ पैसो के लिए जैसे ही वह जंगल में गया वहीं वो बहुत से पेड काते फिर ऐसे ही एक के बाद एक पेड काटते हुए वह एक जादूई पेड पर ठोकर खाई ऐसे में पेड ने कहा अरे महरबान सर क्रिप्या मेरी शाखाएं मत काटो अगर तुम मुझे छोड़ दो तब मैं तुम्हें एक सुनरा सेब दूँगा वहाँ उस समय सहमत हो गया लेकिन उसके मन में लालच जागरित हुआ उसने पेड को धमकी दी कि अगर उसने उसे ज्यादा सेब नहीं दिया तो वहाँ पूरा धर काट देगा ऐसे में जादूई पेड बजाए बड़े भाई को सेब देने के उसने उसके ऊपर सैकडो सुयों की बौचार कर दी इससे बड़े भाई दर्द के मारे जमीन पर लेते रोने लगा अब दिन धीरे धीरे धलने लगा वही छोटे भाई को चिंता होने लगी इसलिए वहाँ अपने बड़े भाई की तलाश में जंगल चला गया उसने उस पेड के पास बड़े भाई को दर्द में पड़ा हुआ पाया जिसके शरीर पर सैकडो सुय चुभी थी उसके मन में दया आई वह अपने भाई के पास पहुचकर धीरे धीरे हर सुय को प्यार से हटा दिया ये सभी चीजें बड़ा भाई देख रहा था और उसे अपने पर गुस्सा आ रहा था अब बड़े भाई ने उसके साथ बुरा बरताव करने के लिए छोटे भाई से माफी मांगी और बहतर होने का वादा किया पेड ने बड़े भाई के दिल में आए बदलाव को देखा और उन्हें वह सब सुनहरा सेब दिया जितना की उन्हें आगे चलकर जरूरत होने वाली थी सीख इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमेशा सभी को देयालू और शालीन बनना चाहिए क्योंकि ऐसे लोगों को हमेशा पुरस्कृत किया जाता है